दोस्तों, आप सभी लोगों का JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, हम लोग यहाँ पर फिलहाल जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं क्वेश्चन JSSC JPSC में, वो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं। और आज इस वीडियो में हम लोग झारखंड के सिक्स JPSC में जो प्रारंभिक जो पीटी में प्रश्न पूछा गया था अठारह बारह दो हज़ार सोलह को जो प्रश्न पूछे गए थे वो हम लोग यहाँ पर आज देखने वाले हैं। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर SCBRIBE कर लीजिए दोस्तों, और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चैनल को जरूर SCBRIBE कर लीजिए। और चलिए हम लोग यहाँ पर आज जो है वो झारखंड छठा सिविल सेवा पर प्रारंभिक परीक्षा में जो प्रश्न पूछे गए थे JHARKHAND GK के, वो हम लोग यहाँ पर देखते हैं। और आज का यहाँ पर पहला प्रश्न है, यहाँ पर आज का पहला प्रश्न है, यहाँ पर 26 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट हो रहा है। अगर आप जो है प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। 1 से 25 तक वहाँ पर जो है वो डिस्कस किया गया है इसके प्रीवियस वाले सेट में। तो यहाँ पर आज का पहला प्रश्न है, बिहार स्पंज आयरन संयंत्र अवस्थित है। तो झारखंड में जो है यहाँ पर बिहार स्पंज आयरन संयंत्र जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number C is right answer हो जाएगा। यहाँ पर चांडिल में यह स्थित है। कहाँ पर स्थित है? बिहार स्पंज आयरन संयंत्र जो है वो झारखंड में चांडिल स्थान चांडिल में स्थित है। तो option number C is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम मुख्यमंत्री जनमन योजना का प्रारंभ किया गया है? तो भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम मुख्यमंत्री जनमन योजना का प्रारंभ किया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number B is right answer हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। झारखंड में इसकी शुरुआत जो है वो सर्वप्रथम की गई थी मुख्यमंत्री जनमन योजना की। तो option number B is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड में विधवाओं के लिए लागू भीमराव अंबेडकर आवास योजना के तहत वित्तीय वर्ष 2016-17 में कुल निर्मित किए जाने वाले आवासों की संख्या है। तो ये 2016-17 की यहाँ पर आंकड़ा है और वर्ष 2016-17 में कुल कितना यहाँ पर जो है वो भीमराव अंबेडकर आवास योजना के तहत जो है यहाँ पर कुल कितने निर्माण किए गए थे, आवासों की संख्या कितनी थी? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर option number D is right answer हो जाएगा। यहाँ पर ग्यारह हजार आवासों की निर्माण की गई थी भीमराव अंबेडकर आवास योजना के तहत वित्तीय वर्ष 2016-17 में। तो option number D is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड सरकार द्वारा योजना बनाओ प्रयास की शुरुआत कब की गई थी? झारखंड सरकार द्वारा योजना बनाओ प्रयास की शुरुआत कब की गई थी? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर option number D is right answer हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। वर्ष 2016 में इसकी शुरुआत की गई थी। कब की गई थी? वर्ष 2016 में इसकी शुरुआत की गई थी। तो option number D is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड सरकार ने विनिर्माण क्षेत्र से जुड़े श्रमिकों के लाभ के लिए सरस्वती योजना की शुरुआत किस वर्ष में की थी? ठीक है, झारखंड सरकार ने विनिर्माण क्षेत्र से जुड़े श्रमिकों के लिए श्रमिकों के लाभ के लिए सरस्वती योजना की शुभारंभ किस वर्ष में की थी? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर option number D is right answer हो जाएगा। वर्ष 2014 में इसकी शुरुआत की गई थी। कब की गई थी? सरस्वती योजना की। तो ये वर्ष 2014 में इसकी शुरुआत की गई थी। तो option number D is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड के स्वतंत्रता सेनानियों में से प्रथम शहीद होने का गौरव किस सेनानी को प्राप्त है? ठीक है, तो झारखंड के जो स्वतंत्रता सेनानी हैं उनमें से प्रथम शहीद होने का गौरव किस सेनानी को प्राप्त है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number C is right answer हो जाएगा तिलका मांझी को। किनको? तिलका मांझी को। तो option number C is right answer हो जाएगा, तिलका मांझी को प्रथम शहीद होने का गौरव यहाँ पर जो है वो प्राप्त है। तो option number C is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, झारखंड में प्रथम परमवीर चक्र की उपाधि से गौरवान्वित किया गया था। तो किनको प्रथम यहाँ पर झारखंड में परमवीर चक्र की उपाधि जो है वो सम्मानित किया गया था, उन्हें प्रदान किया गया था? तो इसका सही आंसर जो होगा option number A is right answer हो जाएगा अल्बर्ट एका को। किनको? अल्बर्ट एका को। तो option number A is right answer हो जाएगा। झारखंड में प्रथम परमवीर चक्र की उपाधि जो है वो किनको प्रदान किया गया था? तो ये अल्बर्ट एका को प्रदान किया गया था। तो option number A is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता सेनानी पोटो सरदार था। स्वतंत्रता सेनानी पोटो सरदार था। तो इनमें से किस जनजाति के यहाँ पर जो है वो सेनानी थे? ठीक है, तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है वो इसका आंसर मुझे नहीं मिला है। ठीक है, अगर आप जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जो है वो कमेंट करिएगा। ठीक है, तो ये जो स्वतंत्रता सेनानी थे पोटो सरदार थे, वो किस जनजाति से बिलोंग करते थे? तो ये आपको कमेंट करके बताना है कि ये स्वतंत्रता सेनानी जो थे वो किस जनजाति के यहाँ पर पोटो सरदार थे। ठीक है, इसका सही आंसर जो मुझे लग रहा है वो शायद ये हो समाज से थे। ठीक है, क्योंकि उन्होंने आज जो है वो हो विद्रोह और कोल विद्रोह जो हुआ था उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। तो मुझे जहाँ तक लग रहा है कि ये हो समाज से थे। तो आप एक बार चेक कर लीजिएगा ये वाला, ठीक है, और अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके बताइएगा इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। मैं इसको रहने देता हूँ इस क्वेश्चन को। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और अगला प्रश्न है यहाँ पर, मारंग गोमके किस आ, किसे कहा जाता है? ठीक है, मारंग गोमके किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है option number A is right answer हो जाएगा यहाँ पर जयपाल सिंह को। किनको? जयपाल सिंह को मारंग गोमके कहा जाता है। तो option number A is right answer हो जाएगा। ठीक है, किन्हें कहा जाता है? जयपाल सिंह को कहा जाता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और अगला प्रश्न है यहाँ पर, प्रश्न है यहाँ पर उन्नीस सौ चौवन के छोटा नागपुर संयुक्त संघ का अध्यक्ष कौन था? उन्नीस सौ चौवन के छोटा नागपुर संयुक्त संघ का अध्यक्ष कौन था? तो इसका सही आंसर जो होगा option number B is right answer हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, तो ये थे सुखदेव महतो। कौन थे? सुखदेव महतो थे, जो कि उन्नीस सौ चौवन के छोटा नागपुर संयुक्त संघ के अध्यक्ष थे। तो option number B is right answer हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और अगला प्रश्न है यहाँ पर, प्रारंभिक काल में इनमें से कौन मुंडा जनजाति के भुईहरी पहाड़ा के अधिकारी नहीं थे? ठीक है, प्रारंभिक काल में इनमें से कौन मुंडा जनजाति के भुईहरी पहाड़ा के अधिकारी नहीं थे? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर option number D is right answer हो जाएगा। पाट मुंडा जो थे वो यहाँ पर प्रारंभिक काल में मुंडा जनजाति के भुईहरी पहाड़ा के अधिकारी नहीं थे। तो option number D is right answer हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है, नागवंशी शासक राजा दुर्जन साल 1628 में मुगल सम्राट जहांगीर को वार्षिक कर देना स्वीकार किया था। वार्षिक कर की राशि कितनी रखी गई थी? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर option number C is right answer हो जाएगा, छः हज़ार यहाँ पर वार्षिक कर रखी गई थी। तो नागवंशी शासक राजा दुर्जन साल 1628 में मुगल सम्राट जहांगीर को वार्षिक कर कितना यहाँ पर देना स्वीकार किया था? तो ये छः हज़ार रुपये वार्षिक कर देने का यहाँ पर स्वीकार किया था। तो option number C is right answer हो जाएगा, नागवंशी शासक राजा दुर्जन साल ने, ठीक है, 1628 ईस्वी में जहांगीर को वार्षिक कर देना स्वीकार किया था। अगला प्रश्न है, प्रारंभिक काल में महतो के कार्यभार से पहले उरांव ग्रामों का पुरोहित एवं लौकिक प्रधान कौन था? प्रारंभिक काल में महतो के कार्यभार से पहले उरांव ग्रामों का पुरोहितों एवं लौकिक प्रधान कौन था? तो इसका सही आंसर जो होगा option number B is right answer हो जाएगा। ये थे बैगा। कौन थे प्रधान जो थे वो कौन थे? बैगा थे। तो option number B is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, संथालों के सामुदायिक व्यवस्था में मांझी का उप प्रधान कौन था? संथालों के सामुदायिक व्यवस्था में मांझी का उप प्रधान कौन था? तो इसका सही आंसर जो होगा option number C is right answer हो जाएगा, पारानिक था। कौन था? पारानिक जो था संथालों के सामुदायिक व्यवस्था में मांझी का उप प्रधान हुआ करता था। तो option number C is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, मुंडा मानकी व्यवस्था को किस अंग्रेज पदाधिकारी ने मंजूरी दिया था? मुंडा मानकी व्यवस्था को किस अंग्रेज पदाधिकारी ने मंजूरी दिया था? तो इसका सही आंसर जो होगा option number D is right answer हो जाएगा, थॉमस विल्किंसन ने। किसने? थॉमस विल्किंसन ने जो है वो मुंडा मानकी व्यवस्था को यहाँ पर मंजूरी दी थी। तो option number D is right answer हो जाएगा। मुंडा मानकी व्यवस्था को किस अंग्रेज पदाधिकारी ने मंजूरी दी थी? तो ये थे थॉमस विल्किंसन। तो option number D is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर दोस्तों, वर्ष 2016 का पद्मश्री अवार्ड से झारखंड के किस पर्यावरणविद को सम्मानित किया गया था? ठीक है, तो पर्यावरणविद को किस पर्यावरणविद को सम्मानित किया गया था? तो ये थे यहाँ पर option number C is right answer हो जाएगा, सीमोन उरांव को। ठीक है, किनको? सीमोन उरांव को वर्ष 2016 में पद्मश्री अवार्ड से यहाँ पर सम्मानित किया गया था? तो option number C is right answer हो जाएगा। झारखंड के पर्यावरणविद है सिमोन उरांव और ये इनको यहाँ पर वर्ष 2016 में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न है यहाँ पर, सन 2016 में झारखंड विधानसभा के द्वारा किस विधायक को उत्कृष्ट विधायक के रूप में सम्मानित किया गया था? वर्ष 2016 में झारखंड विधानसभा के द्वारा किस विधायक को उत्कृष्ट विधायक के रूप में सम्मानित किया गया था? ठीक है, तो इसका सही आंसर जो होगा option number C is right answer हो जाएगा स्टीफन मरांडी को। किनको? स्टीफन मरांडी को। तो option number C is right answer हो जाएगा। वर्ष 2016 में इनको उत्कृष्ट विधायक का पुरस्कार दिया गया था। मैं एक अलग से वीडियो भी प्रोवाइड कर चुका हूँ किस वर्ष में किन्हें यहाँ पर उत्कृष्ट विधायक का पुरस्कार दिया गया है, तो अगर आप वो नहीं देखें तो वो भी देख सकते हैं। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और अगला प्रश्न है, सन 2015 के गणतंत्र दिवस समारोह में जिस झांकी को द्वितीय पुरस्कार प्राप्त हुआ था वह था। तो वर्ष 2015 में यहाँ पर पूछा जा रहा है, ठीक है, तो वर्ष 2015 में जो है यहाँ पर किस झांकी को द्वितीय पुरस्कार प्राप्त हुआ था? पहला नहीं पूछा जा रहा है, दूसरा पूछा जा रहा है। तो इसका सही आंसर जो होगा option number A is right answer हो जाएगा। यहाँ पर मलुटी मंदिर को यहाँ पर दूसरा स्थान प्राप्त हुआ था। ठीक है, तो option number A is right answer हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और अगला प्रश्न है यहाँ पर, किस वस्तु के सीधा लाभ स्थानांतरण में झारखंड देश का पहला राज्य बना है? किस वस्तु के सीधा लाभ स्थानांतरण में झारखंड देश का पहला राज्य बना है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number D is right answer हो जाएगा यहाँ पर केरोसिन तेल में। ठीक है, किसमें? केरोसिन तेल का यहाँ पर जो है वो सीधा यहाँ पर लाभ स्थानांतरण में झारखंड देश का पहला राज्य बना है। तो option number D is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ऊर्जा गंगा जगदीशपुर हल्दिया गैस पाइपलाइन झारखंड के किस जिले से नहीं गुजरेगी? ठीक है, तो इनमें से आ, कौन सा जिला है जिसमें से यह जो है ऊर्जा गंगा जगदीशपुर हल्दिया गैस पाइपलाइन झारखंड के जिले से नहीं गुजरेगी? तो इसका सही आंसर जो होगा option number D is right answer हो जाएगा, पश्चिम सिंहभूम से यह नहीं गुजरेगी। ठीक है, किस जिले से? पश्चिम सिंहभूम जिले से यह नहीं गुजरेगी, बाकी सभी जिलों से यह यहाँ पर होकर गुजरेगी। ठीक है, तो ऊर्जा गंगा जगदीशपुर हल, हल्दिया गैस पाइपलाइन बिछाया जा रहा है और यह धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो जिला से होकर गुजरेगी। यहाँ पर पश्चिम सिंहभूम से यहाँ नहीं गुजरेगी। तो option number D is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा कथन ढोकलो सोहर महासमिति के लिए सही नहीं है? कौन सा कथन ढोकलो सोहर महासमिति के लिए सही नहीं है? तो यहाँ पर कुछ कथन दिए गए हैं और इनमें से कौन सा कथन महासमिति के लिए सही नहीं है ढोकलो सोहर महासमिति के लिए? तो इसका सही आंसर जो होगा option number B is right answer रहेगा, पंचायती राज का समर्थन किया। तो ये जो ढोकलो सोहर महासमिति थी उन्होंने पंचायती राज का समर्थन नहीं किया था। बाकी इनमें से जितने सारे ऑप्शन दिए गए हैं, कथन दिए गए हैं, वो यहाँ पर सही था। तो इन्होंने पंचायती राज इलेक्शन का विरोध किया था, तो ये बिल्कुल कथन यहाँ पर सत्य है। जाति प्रथा का यहाँ पर समर्थन किया गया था और मुंडा मानकी व्यवस्था को स्वीकार करना, ये भी यहाँ पर जो है वो उनके द्वारा स्वीकार किया गया था। तो ये यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर बी जो है पंचायती राज का समर्थन उन्होंने नहीं किया था, ढोकलो सोहर महासमिति द्वारा। तो option number B is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जिसने जंगल को साफ किया और खेती के लिए तैयार किया उस परिवार को क्या कहते हैं? ठीक है, जिसने जंगल को साफ किया और खेती के लिए तैयार किया उस जमीन को, तो उस परिवार को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए इज राइट आंसर हो जाएगा। इसे कहते हैं भू भुइनहारस। ठीक है, क्या कहते हैं? भुइनहारस कहते हैं इन्हें। तो option number A is right answer रहेगा। जो जंगल को साफ कर वहाँ पर खेती के लिए उपयुक्त वहाँ पर ज़मीन तैयार करते हैं तो उन्हें भुइनहारस कहते हैं। तो option number A is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ग्रामीण शासकीय व्यवस्था में बैगा का क्या कार्य है? ग्रामीण शासकीय व्यवस्था में बैगा जो होते हैं उनका क्या कार्य रहता है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number A is right answer हो जाएगा। ग्रामीण देवताओं को शांत करना, ये जो है उनका मुख्य कार्य होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ग्राम सेवा का काम करना ये बिल्कुल भी नहीं होता है, बढ़ई के काम करना ये भी नहीं होता है, लोहार का काम करना ये भी नहीं होता है। तो यहाँ पर option number A is right answer हो जाएगा। ग्रामीण शासक की व्यवस्था में बैगा का जो कार्य होता है वो ग्रामीण देवताओं को शांत करना होता है। तो option number A is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, झारखंड के सदान का मुख्य व्यवसाय क्या है? जो सदान जनजाति के लोग हैं उनका मुख्य व्यवसाय क्या है? तो झारखंड के जो सदान जनजाति होते हैं उनका मुख्य व्यवसाय क्या है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number B is right answer हो जाएगा। खेती उनका जो है वो मुख्य व्यवसाय है। क्या है? खेती जो है वो उनका मुख्य व्यवसाय है। तो option number B is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भाषाओं में से कौन सा भाषा झारखंड के आदिवासी समुदाय से विलुप्त हो गया है? ठीक है, तो ये काफ़ी यहाँ पर जो है वो करंट अफेयर्स में भी डिस्कस किया गया है ये क्वेश्चंस, और हाल ही में इसके लिए अलग अलग स्टेप भी उठाए गए हैं। तो निम्नलिखित भाषाओं में से कौन सी भाषा है झारखंड के आदिवासी समुदाय से विलुप्त हो गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number D is right answer हो जाएगा। ये जनजाति भी काफ़ी कम बची हुई है इनकी संख्या में, और भाषा भी जो है वो विलुप्त हो रहा है। तो इसके लिए यहाँ पर जो झारखंड सरकार फिलहाल यहाँ पर एक जो है वो रेडियो की भी शुरुआत की गई है, वो असुर रेडियो की, और भी अलग अलग जो है स्टेप यहाँ पर लिए गए हैं इस जनजाति को बचाने के लिए और भाषा को संरक्षित करने के लिए। तो option number D is right answer हो जाएगा यहाँ पर। तो कौन सी समुदाय जो है वो विलुप्त हो गई है? तो ये असुरी, असुर लोग जो है वो विलुप्त होते जा रहे हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इज जो यहाँ पर होगा वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी यहाँ पर आज झारखंड जो छठा JPSC में पूछा गया था GK से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, और एक क्वेश्चन का मैं आंसर जो है आपको नहीं बताया हूँ, और वो क्वेश्चन जो है आपका तैंतीस नंबर क्वेश्चन है। अगर आप उसका आंसर जानते हैं तो कमेंट करिए, और जो लोग अगर यहाँ पर आंसर नहीं जानते हैं तो वो कमेंट बॉक्स में देख लीजिएगा, अगर कोई यहाँ पर आंसर उनका सही बताते हैं तो। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो है पसंद आई होगी, जरूर लाइक करिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सकें और यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्न देख सकें।